आवाज़ किसी भी व्यक्ति की पहचान होती है। मीठी, स्पष्ट और सुरीली आवाज़ सभी लोग चाहते हैं। सभी चाहते हैं कि उसकी आवाज़ में कर्कशपन या बेसुरापन ना हो, लेकिन सभी को ये नसीब में नहीं होता है। लेकिन अब हर कोई कुछ आसान से उपायों को अपनाकर अपनी आवाज़ को मधुर, सुरीला बना सकता है। एक, सुरीली आवाज़ के लिए नृत्य सुबह शाम शहद के साथ गाय के दूध का सेवन करें, इससे आवाज़ मधुर होती है। दो, अगर ठंड में आवाज़ बैठ गई है तो दो चम्मच अदरक के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर दिन में तीन बार सेवन करें और अदरक का रस गर्म पानी में मिलाकर उसके गरारे करें, आवाज़ में मधुरता आ जाएगी। तीन, दो चम्मच प्याज के रस में शहद मिलाकर सुबह शाम चाटें और उसके एक घंटे तक कुछ भी सेवन न करें एवं प्याज का रस गर्म पानी में मिलाकर पीने से भी गला सुरीला होता है। चार, प्याज को हल्का भून लें, फिर उसे कुचलकर फिटकरी को भूनकर उसके ऊपर बुरक कर चबा चबा कर खाएं, आवाज़ सुरीली होने लगेगी। पाँच, ग्लिसरीन को गुनगुने पानी में मिलाकर सुबह शाम गरारे किया करें, आपका गला आपको धोखा नहीं देगा। छह, सुरीली आवाज़ की चाह रखने वाले अनानास का सेवन किया करें या उसका रस पिएं। सात, बीस से बीस ग्राम सौंठ और मिश्री को पीसकर उसे शहद में अच्छी तरह से मिलाकर उसकी गोलियां बना लें। इसे दिन में कई बार थोड़ी थोड़ी देर में चूसते रहे, आवाज़ में सुरीलापन रहेगा। आठ, यदि आवाज़ बहुत फट रही हो तो एक गिलास गर्म पानी में तीन से चार ताजी लहसुन की कलियों का रस मिलाकर उसे पिएं। नौ, लहसुन की तीन चार कलियां सिरके में भिगोकर चबाकर खाने से भी गला सुरीला होता है। दस, मूली के चार से पाँच ग्राम बीज पीसकर उसे गर्म पानी के साथ फांकें अथवा मूली खाली पेट बिना नमक के चबा चबा कर खाएं या उसका रस पिएं, आवाज में जान आ जाएगी। ग्यारह, ठंडे पानी और कोल्ड ड्रिंक्स को बिल्कुल भी भूल जाइए। ठंडे पानी की जगह गर्म पानी एवं कोल्ड ड्रिंक्स की जगह नारियल पानी को ज्यादा से ज्यादा वरीयता दें। अपने गले को सूखा न रखिए, उसे समय समय पर तर करते रहिए। बारह, बहुत ज्यादा चटपटा, मसालेदार और चिकनाई युक्त भोजन भी गले के लिए खतरनाक है। इससे पेट में गड़बड़ियां होती है व आवाज पर भी असर पड़ता है। तेरह, सुरीली आवाज की चाह रखने वालों को ज्यादा चीखना चिल्लाना नहीं चाहिए, इससे वोकल कॉर्ड्स में समस्या हो जाती है। गले की मांसपेशियों में खिंचाव होता है, आवाज पर बहुत बुरा असर होता है। चौदह, खाना खाने के बाद चुटकी भर काली मिर्च को एक चम्मच घी के साथ मिलाकर खाने से बैठी हुई आवाज साफ हो जाती है। पंद्रह, पचास ग्राम मिश्री, पच्चीस ग्राम मुलहठी तथा पच्चीस ग्राम काली मिर्च लेकर इन तीनों को मिलाकर पीसकर चूर्ण बनाकर किसी शीशी में रख लें। नित्य सुबह शाम एक छोटा चम्मच चूर्ण को शहद मिलाकर सेवन करने से गला ठीक व आवाज सुरीली रहती है। सोलह।
पानी को गुनगुना गर्म कर उसमें चुटकी भर नमक डालकर दिन में तीन चार बार गरारा करने से बैठी हुई आवाज सही हो जाती है। सत्रह पाँच ग्राम मुलहठी, पाँच आंवले और पाँच मिश्री को एक गिलास पानी में धीमी आंच पर उबालें। जब ये आधा रह जाए तो इस काढ़े का गर्म गर्म सेवन करें। इससे बैठा हुआ गला खुल जाता है, आवाज सुरीली होती है। अठारह भोजन के पश्चात एक ग्राम काली मिर्च के चूर्ण में थोड़ा सा घी डालकर उसे चटाने से भी आवाज सुरीली होती है।